लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लाइकनो सब्सक्राइब करें देंगा, इस बार मैं तुबे जरूर बहीं दूर दूर घुमाने ले जाएंगा रहने देजी, सौतन घुमाने देगी तब न? सौतन? मतलब? आपकी ड्यूटी देखो, देखो, देखो न, वो लवली क्या? उस पहाड पर बरसात में एक रात उस जोपुड़ी में गुजारें तुम्हे बारिश अच्छी लगती है? नहीं नमसकार साब नमसकार, नमसकार C.B.A. Officer, सत्यदेव सिंह साब, आपका और भावी जी का हम स्वागत करते हैं धन्यवाद हम पर जो जल्म और अथ्याचार हो रहे हैं आपके आजाने से वो दूर हो जाएंगे कैसे बात कर रहे हैं आप कलेक्टर भीम सिंग ने इस शहर के लोगों को बहुत ज्यादा परिशान कर रखा है Thank you sir जी हुजूर आप थंडा लेंगे या गरम ऐसा कर ये आप थंडा दे दीजे और आप गरम दे दीजे पूरे तीन लाग रुपे हैं Cool एक दम नदी किनारे 20 एकड़ जमीन है मेरी एक दम हार्ट प्रॉपर्टी मैंने आपके नाम कर दिये साहब Mr. सत्यदेव सिंग Sir भीम सिंग के बारे में आपने जो ख़बर दी है वो सही है Sir मैं दावे के साथ कहता हूँ भीम सिंग के बार मैंने जो कुछ भी बताया है वो बिलकुल सही है Sar मैं पर साली भीम सिंग जी मोशनी जानता हूँ वहीuld के मांना र ओफिसर है और बहुत अच्छे इंसान है इतने अच्छे इंसान तो मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखे Collector सहाप मेरा साला शहर के बीचों बीच एक शांदार कलब और होटल बनाना चाहता है लेकिन वहाँ शांती बेन अनाथ आश्रम आड़े आ रहा है आप लोग मेरी पोजीशन का बहुत फायदा उठाते हैं मैं एक गॉर्मेंट आफिसर हूँ मेरी भी कुछ लिमिटेशन्स हैं खेर अजी फायर बिगेड राजाराम जी मैं कलेक्टर भीम सिंग बोल रहा हूँ वो लाल चौक में शांती बेन अनाथ आश्रम है ना वहाँ आग लग गई है ओहो लगी नहीं यूँ समझिये के लग जाएगी आप आराम से अपना फायर एंजन लेके एक घंटे के बाद वहाँ पहुंच जाएगी तेरा काम तो हो गया अरे यह सब भीम सिंग्जे की महरवानी है पॉल आलू कसाई कलक्टर की कुरसी के आड़े यह भीम सिंग्ग और कौन-कौन से धंदे करता है कोशल्या कोशल्या ठाकरों के हाँ हमेशा बेटे पैदा होते हैं हमारी साथ पुछते दूसरों की बेटिया विदा करवाकर जरूर लाई लेकिन हमारी चौकट से कभी डोली नहीं उठी तुमने भी वही परमपरा कायम रखी है डॉक्टर ने सोनोग्राथि की रिपोर्ट दे दी है शाधी के 14 साल के बाद हमारे हाँ बेटा पैदा होगा मेरा बेटा डॉक्टर की रिपोर्ट गलत भी तो हो सकती है आजकल बेटों की खुशियों और बेटियों का दुख़ड़ा कोई नहीं रोता दुनिया में कौन सा ऐसे बड़े से बड़ा काम है जो बेटिया नहीं कर सकती बेटे के लिए तुम्हारी दीवानगी जुनून की हत को भी पार कर चुकी है मेरी दीवानगी तो तुम हो कौशल्या और हमारा जुनून होगा हमारा बीटा मिम सब कहा है जी अंदर है दो दो तुफ़े आज मेरे लिए अरे तुम जो मुझे दो दो तुफ़े देने वाली हो तो उन तुफ़ों के लिए ये तुफ़े लाया हूँ अच्छा क्यों जी क्या एक बच्चे की खुशी काफे नहीं है इस घर के लिए जो तुम जुड़वा की उमीद लगाया बैठे हो तो इसलिए गंगा क्या मैं जानता हूँ के एक बच्चे को जैनम देने में और अरत को कितने कश्ट होते हैं अच्छा उनका नाम क्या रखोगे एक का नाम शाम और दूसरे का घंशाम एक सज बात कहूं गंगा तुम मेरी शक्ती हो अरे आज तो भक्ति की रात है तुम अचानक शक्ति के और कहा चल दिये गंगा डिवाली की आज की ये रात काला बाजारी और जन्ता को धोका देने वालों की बहीक हातों की पूजा करने की आखरी रात है कल उन पर कहर बंद कर जो तूटेगा उसका नाम है सीबी आफसर सत्तिदेव सिंग दोगा धरी और घोटालों के सिलसले में मैं जिन लोगों को गिरिफतार कर चुका हूँ कलेक्टर साहब वो बिचारे तो हमारे फर्स्ट डिगरी इलाज पर ही दोते की तरह बोलने लगे है मुझे एक इतला मिली है कलेक्टर साहब कि उनके साथियों का एक जथ्था आप के पास फरियाद लेकर आया था इन सारी साजिशों के पीछे जो सबसे बड़ा गुनेगार है जिसके शहेपर इतने बड़े-बड़े कांड हुए है वो आप हैं कलेक्टर भीम सिंग आप कुछ ठंडा लेंगे या गरम हमारी भाशा में ठंडे का मतलब है हाड कैश और गरम का मतलब हाट प्रापरटी वह रिश्वत का ये नया अंदाज मुझे पसंदा है ओफिसर तुम क्या समझते हो कि दोका धड़ी और गोटालों के केसिस का रुपया वापस गवर्मेंट के खजाने में चला जाएगा नहीं एक केस के बाद दूसरा केस खुलेगा दूसरे के बाद तीसरा हर केस के लिए एक जाच कमिटी बिठाई जाएगी लेकिन होगा कुछ नहीं छोड़ो इन दुखडों को और अपनी सोचो अपना ही दर्द मिटा लोगे तो बहुत बड़े हमदर्द बन जाओगे नहीं नहीं मेरे साथ हमदर्दी जताने की कोई जरूद नहीं कलेक्टर साथ पुलिस डिपार्टमेंट जॉइन करने के बाद अपनी पहली तंख़ा से मैंने छे मीटर कफन का कपड़ा खरीद लिया था और आज तुम जैसे देज़ द्रोईयों को कुचलने के लिए मैं वही कफन अपने सर पर बान कर यहां आया हूँ तुम से पहले इस शेर में सरफरोशी के नारे लगाने वाले पता नहीं कितने ही पुलिस आफिसर आये भौके और बे मौत मारे गए बड़ों की सला मानो अपना तबादला किसी दूसरे शेहर में करवा लो कलेक्टर साब मैं अपनी वर्दी की कसम खा कर कहता हूँ कि आने वाले 24 गंटों के अंदर अंदर मैं खुद तुम्हें इसी शेहर में गरफतार कर लूँगा अपने वफादार खुत्तों को जरा होश्यार करते ना कि वो अभी से तुम्हारी पहरेदारी शुरू कर दे यह लो धनसुक यह तुम सब लोगों के लिए लेकिन सरकार अभी पिछले हफते तो आपने हमें दिवाली दी थी कहीं आप भूल तो नहीं गए अगर आप लोगों से मैं अपने होने वाले बेटे के लिए दुआएं ना लू तो भूल होगी मेरे खांदान का वारिस आने वाला है अच्छा आहां आपको तो वारिस मिल जागा कलेक्टर साहब पर हम लोग लावारिस हो जाएंगे उसका क्या क्या हो गया भई इस शहर की सारी बिजनस कम्यूटी मेरे घर में भुचाल की तरह कैसे आ गई तो क्या भी तक भुचाल के खबर आप तक नहीं पहुंची सिब्याई ऑफिसर सत्यदेव सिंग ने ठेकेदार सिंग कालू कसाय और रागवन के सारे कारोबान का भंडा फोड़ दिया है और मैंने सुना है वो सचाई इस तरह उगलवाता है जैसे तोते का गला दबा दो तो वो टें टें करने लगता है आप कुछ करो साथ अब तो फासी का फंदा हमारे गले के एद गिन दजर आ रहा है तेस फंदे में लटककर हम अकेले नहीं मरें करिक्टर साहाब आप जल्दी कुछ कीजिए वरना आप जैसे हमारे धंदे के पाटनर वैसे फंदे के पाटनर खामुश वरना जबान खिजकर हलक से अलग कर दूगा मैं उतना अंजान नहीं हो जितने तुम लोग बेवकूफ हो मुझे सब कुछ मालू मैं अब वो तुमारे दर्वाजे पर नहीं आएगा क्योंकि उसकी जंग उन तीनों के साथ खत्म हो चुकी है और अब उसकी टक्कर कलेक्टर भीम सिंग से होगी जिसका मैं बहुत बेसबरी से इंतजार कर रहा हूँ तो कल आ रही है स्पेशल टास्क फोर्स कलेक्टर भीम सिंग को गिरिफतार करने कि एक रात काफी है सत्य देव सिंग और उसके परिवार का एंकाउंटर करने के लिए पर सर हम लोग एंकाउंटर करेंगे कैसे अब वो दिन आ गए हैं जब पुलिस वालों का एंकाउंटर करना मुझे सिखाना पड़ेगा वाँ कलेक्टर साब वाँ निर्दोश और इमानदार इंसानों के खून से अपने हाथ रंगने वाला मेरा पती नहीं हो सकता तुम्हारी दौलत वो शान और शौकत तुम्हारे बाप दादाओं की कमाई नहीं पाप की कमाई है इतना बड़ा पापी मेरा पती नहीं हो सकता आज जब तुम्हारा असली रूप सामने आ गया है तो आज मेरा फैसला भी सुन लो मैं तुम्हारी पाप की दुनिया से दूर जा रही हूं मैं तुम्हारी परचाई तक अपने बच्चे पर नहीं पढ़ने दूगी मुझे दूसरों के खुन से आटा गूल्द कर उसका निवाला अपनी संतान के मुण में नहीं डालना है मैं चाह रही हूं हमेशा हमेशा के लिए तुम अपनी मर्जी से कही नहीं जा सकती और शल्या, मेरे पास इस वक्त इतना वक्त नहीं है कि मैं सरकारी काम का आज की बारी किया तुम्हें समझा सकूँ जिस बात का मैं फैसला कर चुकी हूँ उस बारे में मैं कुछ भी नहीं समझना चाहती अरेस्टर इन्हें बाइजदत ले जाकर सरकारी केस्ट हाउस में नजर बंद रखो जब तक मेरा होने वाला बेटा मुझे नहीं मिल जाता तुम वहीं रहोगे कौशन लिया सत्यदेर सिंग है सर मैं शर्मा बोल रहा हूँ हाँ बोला शर्मा क्या बात है सर इस घदार कलेक्टर भीम सिंग को खबर मिल चुकी है कि आज देर रात स्पेशल टास्क फोर्स यहां पहुचेगी इस कविने ने पुलिस ऑफिसर्स को अपने साथ मिला कर आज यी रात आपका एंकाउंटर करने का ओर्डर भी दे दिया है वाट वाट वाले सरकारी आउट हाउस में जहां उसने अपनी बीवी को नजर बंद कर रखा है सर शर्मा बी रेडी टो अटाक ओके सर दूद का गिनना अफशगून होता है घर से बाहर मत जाईए लुदा दूद का गिनना अफशगून होता है लेकिन भीम सिंग जैसे देश द्रूहियों के लिए उपास अगर जंदाना चाहते हो तो अपने आपको हमारे हमाले कर देए इस इस माइज फाइनल वार्ले इंसे गोली चराने की गलती मत करना वरना चारो तरफ से इतनी गोलियों चलेंगी तो तुम्हारे जिसमें में सिर्फ सुआ की नजराएंगी अगर नजराएंगी जब दुनिया के सामने आएगा पाप तो तब होगा ना शुरम आई सच शुरम भूली तो सरफ म्यानी से चलेगी पाप बढ़ पाप पाप बढ़ गी में अगर पाप ξय...,स्यू 2 पजनियू आदेएग आदेएग ब modo हम स्के सुरिपो आदेए्प आदेए्प चश Gloria पता पता है अपुटीन आप भोटीन मद्वाले है तुर्जी हो मेरे पीछी अपने बच्चां के लिए जिय हो अब अच्छी संस्कार आचा बणा लिखाना नहीं नहीं जाओ यासी मैंने जाओगी मैंने जाओगी महारा मैंने जाओगी आप ऐसा मत कहीए मैंने आपको आप मुझे छुड़ कि मदददे वरचारी बहुत नहीं कौरती इसके हंकार के और जैसे इसके भी हंकार करना च्छी बात दी है कि अर जैसे थांत जैसे इसके हंसारण में पने जैसे इसके मुत नहीं कि बंदाब कि अव्य करना च्छी बात दी है तुम दोनों हुए इसे है अलग हुए इसे लिए मैं तहती हूँ तुम दोनों हुए इसे है अलग हुए इसे लिए मैं तहती हूँ तुम दे शाव भन शाव ओ शाव भन शाव मेरी शाव मेरी शाव जहां जाएगा साला पहां पड़ेगा ताला अरे जीज़ा जी के खजाने की चावी तु है मेरे लाद्र अरे चावी से अपने मूपर ताला लगा कर चुप बैठो जी जब देखो फीच में बोलते रहते हो मैं समझाती हूँ अपने लाल को बेटे कलक्त सहाब बहुत पुराने घाग हैं बड़े से बड़ा कमिना उनका भरोसा नहीं जीच सकता समझा जीजाजी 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 परबाद हो गया यह नहीं हो सकता नहीं हो सकता यह जीजी की तस्वीजेञा माला हटादो मैं जानती हूं, जी जी जिदा है। मैं जानती हूं, वो इसी ग grounds में है। वो मेरा से घर से आएंगी। नहीं तो, नहीं तो वो उधर से आएंगी। कही न कही से वो आएंगे ज़रूर। और आधे उछे गले लगाएंगी। रोने से सच्चा ही नहीं मिड़ती पुछबा, यह सद्मा पहार बनकर हम पर तूटा है, हमें मिलकर ही इसे बाटता होगा दिया, मैंने दान दिया, मन, कर्म, वचन से, अपने बेटे का दान दिया, जब आपने इसे कलेजे से लगा ही लिया है, तो अब यह आप ही की गोद में पलेगा पुछबा, तेरा त्याग देखकर तो तेरे चरंचुने को जी चाहता है देखिए, अब हम अभागे हो गए हैं, चलिए चलते हैं, अगर यहां रहेंगे, तो इन हमेशा ऐसा लगेगा, कि इनके बेटे का प्यार मट रहा है तो ठीक कहती हो, पुछबा, चलो चिंतमनी तुमने मेरे घाव पर मर्हम रखी है, मैं तुम इस तरह गायल कैसे भेज दू, इतना कमजर्फ इंसान नहीं हूँ मैं हम सब यहां एक साथ ही रहेंगे, एक ही छत के नीचे जीजा जी इस घर के जर्ड़े में जीजी की यादे बसी है, मेरी एक सला मान लीजिए इस घर को हमेशा के लिए छोड़ दीजिए, इस शहर को हमेशा के लिए छोड़ दीजिए जो पेंसिल तुमने चुराई है न, उसे लेने शाम भया तुमारे घर जरूर आएंगे, जा गीता तेरा घर आगया तु क्यों छेटा रहता है उस बिचारी को हमेशा? वो बिचारी? तु बिचारा, सिर्फ मैं एक बच्चा आवा रहा, क्यों? छोटे, बसकर बहुत हो गया, क्या बसकर दू बड़े? तु बस चुप हो जा चोटे, मैं चुप नहीं हूंगा बड़े, छोटे, बड़े, छोटे, बड़े, खामोश, मा देखेगी तो क्या बोलेगी, चल्ट क्या हो, काका? चिंदा की कोई बात नहीं बेटे, तुम्हारी मा की तब्वे थोड़ी सी खराब है, डाक्टर साब ने दवाई दे दिया है, सब ठीक हो जाएगा, मा का बराबर ध्यान रखना, आये डाक्टर साब, चलिए क्या हो, मा, नाक्टर ने तुम्हे आराम करने को बोला है न, सुच जाओ न, मा अब तो बिलकुल काम नहीं करेगी, हाँ अरे, मैं अगर काम नहीं करूँगी तो घर कैसे चलेगा, ये सारे खिलो ने बना कि कल सुबह गुपता जी के वहाँ पहुचाने है, अगर नहीं पहुचाई, तो स्कूल के फीज कैसे बरूँगी वो सब देखा जाएगा, मा, तुम बिलकुल काम मत करो, तुम बस सो जाओ, मा मा, अब तुम सो जाओ न, ठीक है, जब तुम दुनों बड़े हो जाओगे न, तब मैं बिलकुल काम नहीं करूँगी देख मा, मेरी मुच्छे, अब हम बड़े हो गये न, क्यों शाम बईया मा की ममता पे हम होंगे कुलबा, तेरे दूद की कीमत देंगे देखकर अपनी जान मा की ममता पे हम होंगे कुलबा, तेरे दूद की कीमत देंगे देखकर अपनी जान आज दू आराम करेंगी और करेंगे काम कौन करेगा काम? कौन करेंगे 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 क हुआ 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 है हम दोनों है एक से तो अलग कैसे ना इसी लिए व्सक्राइब कहते हैं हमेशा हुआ हम गन शां ओ शां गनिशा, गनिशा, गनिशा गंगा टॉइस ने तो पूरी मार्केट पे कब सा कर लिया है शाम भाईया ये तुम दोनों की मेहनत और तुम्हारी मा का आशिरवाद है लो पैसे पेटी उठा के लाए सेट जी मजदूरी नहीं दोगे ले यार चाम भाईया आज मैं बहुत थक्या हूँ चलो होटेल जाके कुछ ठंडा पीते है ठंडा बंडा छोड़ घर चलते हैं तू गरम पी ले कुपता जी के हाँ से हमेशा की तरह उपर से पैसे लेके तुम गरम हो चुके हो अरे ये तो मेरी महनत की कमाई है भाईया खिलोने मैंने भी उठाएं और दो बेटी खिलोने हमें फिर उठाने और वहां ले जाने संजे पक से तो बाद में भी ले जाएंगे भाईया पहले होटेल तो चलो अरे पागल हो गया तहां तोड़े का अपने अपना लोया थुख्रादो प्यार का तोफ़ाला है क्या करें तू देखने की चीज़ा देख रहा हूं यार घंच्याम साले अपनी आखें बंद कर लूं अरे टंडन साब इस खड़क सिंगी तो अब तक कोई खबार ही नहीं है कुछ कीजिए मिश्रा जी वरना एजनसी वाले अपनी कंपनी को ताला लगा देंगे अब इस खड़क सिंग के इंतजार के सिवाए और कर ही क्या सकते हैं इतनी हुचाई से बाइक से जंप मानना कोई मजाक नहीं है मुझे खड़क सिंग किसी भी हालत में चाहिए चाहम तु खर चल में आतो खड़क सिंगी आगे खड़क सिंगी आगे चला भाय चला उचला चला उचला ना ऐसम दीगा ना गुट्ड़ फंटास्टिकः यह लो, थैंक यू भाईया तुम, घर नहीं गया? हाँ, मैं, घर नहीं गया, तुम्हारा तमाशा देख रहा था, पैसे कमाने का कोई भी मौका मत छोड़ना हाँ, और इन पैसों से इस जुएलरी के दुकान से तुमने क्या खरीदा है, कान का जुंका, गले का हार या कंगन, कौन है वो तुम्हारी महभूबा, भाईया जो तुने कुछ भी नहीं किया है, तु दो भगवान का अवतार है, देख घंशाम, मैं तुझे बचपन से जानता हूँ, अभी मा के सामें सब कुछ बोल दूगा, अरे, तुम लोग चिल्ला क्यों रहा हो, जगड़ा क्यों कर रहा है, तुम लोग, हाँ, तुम इसे डाट क्य लगा कर पैसा का बना पड़ा, जनाब ने उन रुपियों से, जोईलरी के दुकान से गहने खरीदे है, पता नहीं किस गर्ल्फरेंड के लिए, क्या है ये घंशाम, मुझे तुम से ऐसे उमिद ने थी, मा, मैंने उस जोईलरी के दुकान से, ये गहने खरीदा है, ये, ये तुम्हारे बाबुजी का गोल में दिल है, बरसों पहले गिर्वी रखा था, तुम दोनों की परवरिश करते करते, मैं तो भूले गे थी, लेकिन तुम नहीं भूले, देखा, आपके बेटों को आपके पती कितना आदर है, इन्हें आश्रीवाद दिजिए, मा, बचपन से बाबुजी की बाहदुरी के किस्से सुनते आये, यकेन नहीं आता कि उनकी मौत एक कार आक्सिनल में हुई थी, हाँ मा, मुझे भी यकीन नहीं होता, शेर कार की नीचे आकर मर जाये, ये तो मैंने भी कभी नहीं सुना था, जी जा जी, भगवान जी की नजर यूही बनी रहे, इस शेर में तो दिन दुनी और राच चोगनी तरक्की हो रही है, अपनी एक्सपोर्ट कंपनी और तीकूट प्लांटेशन के एडवांस दिमांड ड्राउट्स भी आगे है, ये कंस्ट्रक्शन कंपनी और फूड प्रॉड़क्स के कुछ चेकों पर अस्ताक्शन करवाने थे आपसे, ये क्या सुबह सुबह बिजनस की बाते लेगे मेरे पास आगे हो जिनतामनी, मुझे तो इस काम से ज्यादा अपने बेटे मॉन्टी से प्यार है, कहां है वो? प्रॉड़क्स पास्टर! उठे! मेली एक्सरसाइज का सूर तोर दिया! हाई हाई! यह कैसा थमाका हुआ? हाई राम! मैंने अपने हाथों से ताजा फलों का जूस निकालका तेरे लिए भेजा था सब बरबाद कर दिया इस खुल सटने! चूतों से मारना था इसे! क्यों अपने हाथों को तकलिफ थी? वो तो जरा सा छुआ था इसे! जोड से मारता तो शमचान घाट में पड़ा होता ही है! हाई हाई यह बल्ले! यह कल्ले! नजर ने लगे मेरे लाल को! यह वो मसल्स है ममी जिनने देखकर पूरा कॉलेज थर राता है! क्या हुआ मॉंटी बेटा? यह आवाज कैसी आई थी? कुछ नहीं डैडी! काका की गिरने से जूस की ठ्रे फिसल गई! बेचारे बुजूर्ग हो गए ना? आंटे काका को गरम-गरम हल्दी वाला दूद पिलागी! और फिर डैडी घलती भी तो मेरी थी! मैंने टेप रिक के नौजवानों को चरितरहीन बना दिया है! देखते हैं अपना मॉंटी बेटा क्या सुन रहा है सुबा सुबा सुबा? मॉंटी बेटा एक बात याद रखना ठाकुर भीम सिंग के बेटे ने इस शहर में राज करने के लिए जनम लिया है शाम भाईया हम लोगों के कॉलेज में अमीर्जादों की अलादों ने पूरा चंगल राज बना रखा है इनकी नाटक नोठंकी देखके बिना पूछे तो जहापड मानने का दिल करता है चोटे जगडा मारपीर सर वो जड़ लोग किया करते है अरे हां लगता है कल भूल से गीता मेरा पेन अपने साथ ले गई ये भूल तो बरसों से चले यारी है शाम भाईया गीता तुम्हें मिलकर जब भी घर जाती है तो भूछक कोई ना कोई चीज तुमारी ज़रूर ले जाती है अगर भूल से उससे ये भूल नहीं हुई तो तुम भूल से ऊटीक नहीं आते हो और फिर भूल्प्षवारने के लिए तुम दोनों को एक दूसरे से मिलना मैं उसकी बुआ हूँ और तुम अपने बारे में बताने की तकलीव उठाओ देखी मैं शाम हूँ अरे शाम हो या सुबह मुझे उससे क्या मतलब क्या गाम है तुम्हें उससे तो गीता ही बताएगी लौ वह क्यों बताएगी हाँ उससे तो यह भी नहीं मालूम उसके गहाग्या की इतना लगता है बिचारी की चोटी जल्दी है ठीक है मैं चलता हूँ हाँ जाजर बेकिन सुनोसौरो कपला चुटी की लंधी है अब ही बताता हूँ शाम छोड़ो ना दर्द होता है मुझे बना रही थी बोल शाम से तेरा क्या रिष्टा है बताती हूँ बताती हूँ ना बोल अगर शाम नहीं होता तो गीता भी नहीं होती तेरी तो मैं All of you now, get lost from here क्यों कि यार आज कोई मेरे करीब नहीं आएगा क्या यार क्योंकि आज मॉंटी की रूपा कॉलेज आने वाली है सांड को क्या हो गया सुबा सुबा कॉलेज में सिंग मारता गुम रहा है तुम्हारी आदत बहुत खराब है गंशाम बस मौका ढूनते हो रणने के लिए और तुम्हारी आदत अच्छी है कैभी Sut naturally कोलेज में हो और भाभी का दिखाती हो कि वह आलाए कोलीज का इतियास और तुम्हारी रंग बिरंगे दोस्तli हमें माफ करो मेरे रंग बिरंगे दोस्तों ओ occasions या टी spreads तुना आज की कोई तासा बुलिटिन यार आज मेरा मूड़ खराब हो जाता है यार टील तुझे देश के बेरोजगारों का वास्ता जिनकी वज़े से तू कॉलेज में बार बार फेल होता है सुना दे आज की ताजा बॉलिटिन तो सुनो अभी अभी थोड़ी देर में यहां एक बड़ी सी गाड़ी आकर रुके जिसमें शहर के सबसे बड़े कंजूस दास साथ की कलौती बेटी नीचे उतरी वो तीन साल तक अपनी बुआ के पास लंडन में थी और अब हमारे अपता बेटी में ने क्या कहा हाँ अब इंजन खरब करेगा क्या तीदे चला कुछ नहीं नहीं दे रहा है गाड़ी दीदे चलाने को बॉला था बंद करने को नहीं भाई जी सुनाई दे ताब ना पत्रोल के पैसे बचाने के लिए डीजल का इंजन लगा रखा है वो भी इस Ș будет precies 16-23, लाग को फिछिष करता हूं, पिछे की बात सुनाई दे, कुछ सुनाई नहीं देता है लोग प लिज आ गया जाने की तू पिछे की बातते सुनने की कोशिष करता है जी ड्रावर की आंखे आगे होती हैं और कान पिछे होते हैं देगा और हां बेटी तूसरी बात इस कॉलेज के बाकी रटकों को गास तक मठ डालना क्योंकि अगर तुम्हारी बात खाम लेंगे और इस कॉलेज के रटकों को तो नहरा भी यही है उंगली पड़वाओ बाहूं का हार लेलो यह कह बेटी ब हाई रूपा यह क्या रूपा मुझे चिड़ाने में तुम्हें बहुत मज़ा आता है क्यों मैं यह चिड़ाने के लिए नहीं तुम्हा लिए प्रेजेंट लाई यू लंडन से इसे पहन के तुम्हें मेरे साथ क्लास में चलना होगा अगर तुम को हो तो प्लास्टिक करवा कर इस मास्क को हमेशा के लिए अपने चेरे पर फिक्स करवा करें यह लड़के कुछ देखने में जरा स्टूपिड से लगते हैं दूसरे कॉलिज के हैं क्या नहीं इसी कॉलिज के हैं गरीब फटीचर गुंडे मवाली इन लोगों से जितना दूर रहो इसी में भलाई है रियली येस लेस्ट गो टियल इसकी कमजोरी क्या है या अपाजों से इसे बड़ी हमदर्दी है कला और कलाकारों से इसे बड़ा प्रेम है और हर शाम को ये संसेट पॉइंट पे टहलने के लिए जाती है एक बात सुनिया गुरू बड़े घंटा लो आई आई तेरी लाल पर ही आई चल्दी से तयार हो जा आपे चश्मा तो पहन कौन कहेगा तु पैदाईशी अंधा है मेरे दोस्त। कौन यकीन करेगा के हू बहू इन नजारों की तस्वीर एक अंधा इसे कैनवस पर उतार सकता है। नाई नाई कोई यकीन नहीं करेगा जब तक वो खुद अपनी आखोंसे ना देख लेगा। कौन किसने मुझे पुकारा नहीं पहचाने घंशाम कली तो इन्होंने हमारे कॉलेज में दाकला लिया है। सुना है कला की बहुत बड़ी पार्की है यह अपनी रूपाजी है। आप मेरे नाम जानते है। मैं हर नाम को जानता हूँ, सतनाम को जानता हूँ, गुर नाम को जानता हूँ। फिर तो आप मेरे नाम भी जानते होगे। जहा, संगीता। और आपका नाम? अजुरुदीन वाट? मेरा मतलब है कि कॉलेज में मेरा नाम तरक्की लाल है। मेरा घंशाम तरक्की करे, इसी में मेरी तरक्की है, घंशाम छोट अज़ा था, जब लालटेन की रोशनी में उसे किताबें पढ़ पढ़ कर मैं सुनाया करता था, ये एक बार किसी चैप्टर को सुन ले, उसके पेज नंबर खुद बखुद इसे याद हो जाते हैं, ऐसी त क्या तुमने कभी कोईल को किसी पे नाराज होते वे सुनाया है? नहीं, बिल्कुल नहीं. तो कोकिल कंठी, तुम पे ये नाराज़गी अच्छी नहीं लगती, तुम्हारे माता पिता ने बिल्कुल तुम्हारे रूप के अनुरूप नाम रखा है रूपा, आज मैं तुम कुछ मदद कर सकता हूँ तुम्हारी जब आप देख ही नहीं सकते फिर एक्जाक्ली नेचर की तस्वीर आप इतनी अच्छी कैसे बना लेते हैं मैं तन से अंधा हूँ और यह संसार तो मन से अंधा है पन की आखे खोल के दुनिया को देखो तो सारी सच्छाई अपने आप सामने आ जाती है आप मेरे भी एक तस्वीर बना सकते हैं हाँ क्यों नहीं लेकिन इसकी आप इजाज़त नहीं देंगी किस बात की इजाज़त मुझे आपको एक बार छू के देखना होगा आओ आओ हूँई हूँई इसे तस्वीर मेरे दिल में बस गई है, कल कैन्विस पे देख ले ना रुपा ये रेश्णम जैसे बाल, इन जुल्फों को देखे तो बादल भी शर्मा जाते हैं सुभा की लाली लेके आए हुए ये गाल, जब मैं इने चूमूँगा तो ये और भी लालो जाएंगे ये सुराहिदार कर्दन जाने मान अबे क्या कर रहे तु घंशाम? वो, वो कहा गई? अबे घंशाम के बच्चे होश में आ क्या हो भीया? कौन आया था तेरे खाबों में? कहां खो गया था तू? मैं इश्क के सागर में गोते लगा रहा था प्यार का मोती तलाश कर रहा था भाईया अच्छा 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 तो ये हो रही है तेरे कॉलची पढ़ाई अरे छोटे छोड़ ये सब लफड़े क्यों ताने मारे हो भाईया खुद ने किया तो प्यार घंशाम ने किया तो लफड़ा अरे आपकी सीट तो बजपन से रिजवड़े भाईया अपनी तो एडवांस बुकिंग भी नहीं हुई है यहां आपने बासुरी बजाए और गीता दोड़ी चली आए और फिर राधा और शाम का मिलन अमित्वारे आरे आए मित्वारे मित्रारे आजा लग जा गले मैंने दिल रख दिया मैंने जा रख दी तेरे हद्मों के तले हो मित्वारे है मित्वारे है आजा लग जा गले मैंने दिल रख दिया मैंने जा रख दी तेरे हद्मों के तले गर्राज की तले अरख दी ताना लग जा रख दी तले रख दो जा जा ख दो कि भी तो भी का देरे हैं हो मित्वारे जाख दो तले जा रख दिल रख दो दो जाए पिल मैंने दो जा जा हैं मेरा दिल तर्पे दिन रा मुला हाथ के लिए आजा तोरिया रे मेरा दिल तर्पे दिन रा मुला हाथ के लिए मेरे बाबुन से करवाद मेरे हाथ के लिए है कैसी प्यास के जगी कैसी आगी ये लगी दिल ये रात दिन जले हुमित्वार है मित्रार है आचक लग जागने मने दिल रख दिया मने जाँ रख दी तेरे अदमों के तले हुमित्व लग। जब लगता है दिल का रोग अर्मा चाग जाते हैं घर से भाग जाते हैं ये तुफान निकले ये अर्मान निकले या ये जान निकले मित्वारे मित्नारे आजा लग जगले मैंने दी रख दिया मैंने जा रख दी तेने तर्मों के तले मुश्वन के दुखिए ये तर्माडरे मरे मुश्परा जाते हैं ताला, साला, सुरेंद्रा, धोके बाज मुझे लगता है मेरा प्यार सिर्फ एक कहानी बन कर रहे जाएगा सोचने दे यार, जरा सोचने दे मुझे अगर आज मुझे रुपा की पेंटिंग नहीं मिली ना तो मैं जीते जे अपनी मौत को गले लगा लूगा कैसी बाते कर रहा है यार, सबर कर तू क्या सोचता है, तेरे दोस्त के पास सिर्फ थाकत है, दिमाग नहीं देख, मेरा जलवा ये ले घंचाम, तेरी महबबत का परवाना तुम एक आम इंसान नहीं, दुनिया के एथ वंडर हो, घंचाम मैं तुम्हे वर्ल्ड टूर पे लेके जाऊंगी और दुनिया को बताऊंगी कि देखो, इतना बड़ा और महान तलाकार कैसे गुम्नामी की जिंदगी जी रहा है वरीबी के साथ, तो गुम्नामी अप जुड़ जाती है, रुपा पर अब तुम गरीब नहीं हो, घंचाम मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं अंधा हूँ, इसलिए अपनी अमीरी की चादर उड़ाकर मेरे अंदर के कलाकार को खरीदना चाहती हो, नहीं, मुझे तुम्हारी तयानी चाहिए मुझे तुम्हारी खुददारी देखकर खुद पेनाज हो रहा है, घंचाम अच्छा रुपा, बोलो आज तुमने मेरा हाथ क्यों चुमा क्यों मेरे अंदर के कलाकार के ऐसास को जगाया जानती हो शायद इसी ऐसास को बहापत कहते है नहीं नहीं ये में क्या कह गया मुझे माप कर देना तुम तुम अपनी तस्वीर ले जाओ रूपा और भूल जाओ के तुम मुझसे कभी मिली भी थी और भी क्या ढालाट बहुरा उट टुम इसाओ आव काम अने घा गया जाको Fenulousर crush रги कल ढुएएएब कल भी कृएएएएएएवएएएएएएएएएएएएएएएएश ऊासाएएएएएएएएएए रभ्धां, आगे हाथ रखो यह दीरे-दीरे बरी गुड यह घंशाम! आगे हाथ रखोना आओ मिम्साभ, आपके डडेटी का फोन है यहाँ मैं भी आती हूँ घंशाम मैं भी आती हूँ आगे मत जाना, बानी बहुत गह रहा है इसको पकर के रहाखो आगर बिल्कुल बचाना वेले अमेड़ legy बच्राइफ बच्राइफ वेले आपने मेरे बच्चे को बचाया भाहिया आपने मेरे बच्चे को बचाया भगवान आपके हर आर्जु पूरी करें हर अर्जू एक्सिलेंट मिस्टर धोकेवाज रुपा खबवर दौर मेरा नाम भी बत लेना अंधा बनने का नाटक किया तुमने मेरे साथ रुपा वैसे भी प्यार में आदमी अंधा तो होई जाता है ओ शाट अप भगवान तुमारी हर आर्जू पूरी करेगा एक आर्जू छोड़के वह मुझे पाने की एक आजब मेरे बाते पूरव रुपा रुपा रुको ऐसाब यह लड़की तुम्हे रूर मिल जाएगी सुम बस बॉलिंग करते रहो किसी ना किसी बॉल पर यह क्लीन बॉल्ट हो जाएगी अरे अभी तो मैं गीन बॉल्ड हो गया हूँ I am clean bold, I am clean bold, I am clean bold, you cheat, how sweet. Hushii... हुष्सा छोड़ो हां कर दो कर जाओंगा खरे खरे मर जाओंगा इलना दो रहा कर तो टीर्ष्सा हो विघ्रच्छा डीचा पार्ष्सा इलना ब कर तो कै ब Amazon कर दो । कใหलो हो तके लाओंगा और दोस्ती धुष्सा है अरे थोड़ा सारो मान No chance, no no chance हाँ कर दे, बाई चांस Hey no chance, no no chance Yes या नो, कुछ भी कहो Aरे कुछ भी कहो Yes या नो हे रूठा यार मनाऊंगा, खड़े-खड़े मर जाऊंगा, खड़े-खड़े मर जाऊंगा, उस्सा छोड़ो हां कर दो हे रूठा रूठाश्या अरज करेंगे ऐसे ऐसे खड़े मीडेigo, हेलो कुण कमरतावे की एक टार्याओinky हेलो मस कान लंगल, रूठा नमबर नमले खड़े हैं, नमे खार भी तूबर ऑरे रूठावन नमल सारी उन्या भाहर, तुन लगाया दिली लगकाया चलंधर रॉम नंबर, रॉम नंबर हे रॉम हो या राइ जैसलब, दून्ट फाइट तचको प्यार सिखाऊंगी खड़ी खड़ी मर जाऊंगे लगकच को प्यार दिखाऊंगे खड़ी खड़ी मर जाऊंगे कसम से सच चुड़ो हां कर दो दिलना तोड़ो हां कर दो ये दस साल पुराना जूता किस खुषी में कबड से निकाल के रिपैर हो रहा है इड़ी अरे बेटी पहले क्योशी कबड से निकाल के रिपैर हो रहा है बजार से सिलवा तो चाहराने खाच होते, मैंने सोचा खुद ही सिल लेता हूं, कम से कम दो आने तो बचेंगे, दूसरी खुशी, मॉन्टी हमें आज लेने के लिए आ रहा है, दूसरी खुशी, मेरे पार्टना बीमसिंग के बेटे, मॉन्टी के साथ ही आज तेरा रिष्ट आप अपनी गाड़ी से आजएगेगा, चलो लुपा, डैरी आज मैं नहीं जा सकती, मुझे तो छे बजे अपने फ्रेंज के साथ आउटिंग पे जाना है, देखो बेटी, तुम अपने बाप का मरा मूँ देखोगी, अगर अभी इसी वाक्त इसी हालत में इसके साथ नही आज मैं पहली बार तुमारे घर जा रही हूँ, जरा सोचो मेरे इन कैजूल कपड़ों को देखे तुमारे डैरी क्या सोचेंगे, सोच नियों क्यों ना माकेट से खूबसूरत सी ड्रेस खरीद लू, जिसे देखके सब खुश हो जाएंगे, हाँ, वाय नाट, जहाँ चाह आज मैं तुम्हें दिखाती हूँ लेटेस डिजाइन के आउटफिट्स, पहले तो मुझे एक आदमी को आउट करके एक ऐस जगा फिट करना है कि फिर वो मेरे पिछे कभी ना सके, कौन है वो, वो जो वहां खड़ा मुस्कुरा रहा है ना, वहां उसकी सूरत से घेन है वो जोग की तरह मेरे पीछे चिपका हुआ है रूपा, तुमसे गुडबाई करती हुई, पिछले दरवाटे से निकल जाओ, यह सड़क के दूसरे तरफ खुलता है आउ थांक्यू, थांक्स मॉन्टी बेटे, आज कलके टुच्चों की काबियत यही है कि यह लोग गरीब होते है और अमीर बाप की बेटियों को फसाने में ही इनकी तरक्की है, यह दहज नहीं मांगते, बलकि लड़की के बाप की पूरी जायदा चाहिए इन है और मा मुझे लेक्चर नहीं, रूपा चाहिए बेटे, मैं भी रूपा के बारे में ही सोच रही हूँ रूपा का बाप वो कंजूस है, जो सोचता है के दौलत जरूर उसके साथ उपर जाएगी इसी रिष्टे में हमारी तरक्की है बेटे, इसी बर्कत की बर्गत की छाओं में हमारा सुखी जीवन है इसलिए रूपा की चिंता मुझे भी खाय जा रही है चिंता चिता के समान होती है पुष्पा और चिता तो उसकी जलनी चाहिए जिसने हमारे बेटे मॉंटी की प्रेमी का कहरन किया है और उसके मरन का दिन होगा खोली यही एक ऐसा त्योहार है जिसमें दोस्ती और दुश्मनी दोनों पूरी तरह से निभाई जाती है बीदो वार म को रिंक आचिता चिता तरह सही है अरे कट्टु काट्टु मरदंग बनाया दे अरे कट्टु काट्टु मरदंग बनाया नीवू काट्टु मंजीरा अरे कट्टु काट्टु मरदंग बनाया दे अरे चारे चाँ चारे चाँ अरे जारे कहां से आया मूँ में दबा के पान का फीरा जारे कहां से आया मूँ में दबा के पान का फीरा गल्हें खरे डोब भेंगी ला कि जिरा ला किसारी किकर यप से जारी कि time कर्यान कर्ले मेरी छोली नहीं विगोना ओ गई बड़ी सराथी मेरे होने वाली ठाथी गोरा गोरा मुख तेरा हो प्रेय लॉल गुलाथी ओ गड़ी सराथी तेरी होने वाली ठाथी कर्यान लिदे करता होने ने सब्सक्राथ अधिक एंधिर कर्शेशन हम्रेशन जयान विजकरोर विजकिए Only politique वरत्ली ठाथी ग़्रेशन मुख थीज़ एंधिर मैं कुरिया जाफानी नंगर्य नंगर्य inicio जातानी में रही शुकार कुरा भुस्स सा है अननन गर में रहे ले यह जातान। सुन लो मा का कहना दुख सुख मिल के सहना चाहे कुछ हो जाए तुम हसने का ते रहना तेट तुम सब को बिट जाए मेरे मन की पीडा तेट तुम सब को बिट जाए मेरे मन की पीडा तेट तुम सब को बिट जाए मेरे मन की पीडा तेट तुम सब को बिट जाए मेरे मन की पीडा तेट तुम सब को बिट जाए मेरे मन की पीडा तोची अवल एक के लिए एक ले जे, तेल एक की लिए आए में लिए तेले, तेले, तेले हम इंगे लगाने आए कुछे आंगे लगाने आए पोस्त गले लग जाए दुश्मन घर जाके छुप जाए पोस्त गले लग जाए दुश्मन घर जाए जाए। शाम, गंशाम इंपुझरो को उस जनजगा छोड़कर आओ जहान इनकी कर्दूतों के ख़बर इनके घर वालों तक पहुच जाए झाल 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 खरो, परो... कर दो जोल आउटाफ जोच्ट सकत्रे जोट शाब, पच्छाब सर आप परेशान मत होईए, चिंता की कोई बात नहीं है, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, सर में चोट कुछ ज्यादा ही आ गई थी, खून बहुत भहरा था, लेकिन ऑपरेशन के बाद हाराम मिल गया है मॉन्टी, मेरे बच्चे, ये सब कैसे हुआ चिंता मनी, बोली की बोली है, जी जा जी, रंग और गुलाल उड़ाने के बज़ाये, आपके बेटे का खून बहा दिया गया, कौन है वो, जिसने ये आलत की है मेरे बेटे की चरीफों के कॉलेज में पढ़ने वाले वो दोनों खुन्दे, चुडवा भाई है, शाम और खंशाम शाम और खंशाम वो रहा सामने उसका खर कहां है वो जन्खों की आउलादे, कहां दुबक कर छुप गए है वो पिल्ले, जिनोंने मेरे बेटे को बधाल कर दिया है भीम सिंग, कहां है वो तेरी तो किस्मत ही बधाला है ठाकुर, तेरे जैसे हैवान के यहां, इंसान तो जरम लही नहीं सकता तेरे गुंदों की फौज को मेरे शेरों ने उनके मकाम तक पहुचा दिया है ठाकुर भीम सिंग बहुत उची आवाज में बात करती है तू और नाम भी जानती है मेरा और तेरा काम भी जानती हूं ठाकुर भीम सिंग देख मेरे पती की तजवीर और पैचान इसे सद्यदेव सिंग इस साब का फन तो मैंने बरसो पहले कुचल दिया था पर अब इसके सपोले बचे हैं तो उनका कफन तयार रखना अपने पती की चिता तो तू नहीं देख पाई थी पर अपने बेटों की अर्थिया जरूर देखेगी तुम्हें कसम है कौशल्या की ठाकुर उन दोनों बच्चों का खूंड तुम्हाप्ने ही हाथों से करना को सलिया मेरी पत्नी ठाकुर तुम्हारी धर्म पत्नी को सलिया तुम्हारी अद्धांगीनी को सलिया जिस चिता को तुमने आग लगाए थी न ठाकूर वो सरकारी गेस्था उसकी नौकला नहीं कि थी कोशल दिया तो तुम्हारे पापो का प्राइस्चित कर गई उसने अपनी कोख से एक बेते को जनम दिया और वो बच्चा वो मुझे साब गई थी ठाकूर वीम सिंग शाम और गंचम में से एक बेटा तुम्हारा है ठाकूर साब पुलिस रिकॉर्ड्स के मताबिक तकरीबन अठारा सल पहले यहीं के एक सिविल होस्पिटल में और शल्य देवी पति का नाम ठाकूर भीम सिंग ने आत्मत्या की थी कोशल्य देवी ने एक बेटे को जर्म दिया था जिसे गंगा देवी पति का नाम सवर्गे सत्या देव सिंग अपने साथ ले गई अब इतने सालों बाद ठाकूर साब ये पता लगाना कि गंगा देवी कहां है नामुम्किन है सर इस अलमस्ट इंपॉसिबल कोशल्य तुमने ठाकूर भीम सिंके खानदान को वारिज दे दिया मैं जानता था कोशल्य कि एक बार भगवान मुझे दोगा दे सकता है लेकिन तुम मुझे दोगा नहीं दे सकती तुमने मुझे बेटा देकर अपना वचन ने भाया मैं जिन्दकी पर तुमारा करजदार रहूंगा कोशल्य आप बेटा अब जागे है इस घर के भाग बेटा पहले अपने देवता जैसे डैडी का आशिरा ले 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 हाँ बेटा इनी की देया से तु पूरी काया लेकर हस्पिताल से घर वापस लोटा है जा इनके चरन दो कर पी जा बेटा डैडी आज आखरी आशिरवाद दीजिए कैसा अशिरवाद बेटे वो शाम घंशाम उन हरामजादों को मैं यमलोक अपने हाथों से पहुचा कर रहा हूं खामोश खबरदार जो शाम और घंशाम की तरफ तुमने आख उठाने की बिजुर्णत की तो अब जो कुछ भी करना है मैं खुद अपने हाथों से करूंगा माँ शाम और घंशाम में से एक बिटा कोशन लेगा है यह राज मेरे शरीर के साथ ही चला जाता पर उस दूर से अपने बच्चों को बचाने के लिए मुझे सज पूलना पड़ा माँ मुझे शक्ति दो मेरे बच्चों की रख्षा करना माँ मेरे बच्चों की रख्षा करना मैं तुम्हे बच्चन देता हूं गंगा कि मेरी आज कभी भी तुझ पर और तेरे बेटे पर नहीं पड़ेगी तुम सिरह मुझे इतना बता दो कि इन दोनों मेंसे मेरा बेटा कौन है तु पहले मेरा सुहग लोटा दे पाद में अपने बेटे के लिए हाथ पहलाना जो एक बार दुनिया से चला जाए उसे दोबारा लोटा कर नहीं लाया जा सकता ये बात तु भी जानती है गंगा एक मा जिस बच्चे को अपना दूद पिलाती है उसे भी बाटा नहीं जा सकता तो अपने पती की मौत का बदला तु मुझसे इस तरह ले रही हो मैं बदला नहीं ले रही हूँ मैं तो सिर्फ तेरी इस काली पर्चे से अपने बच्चों को बचाना चाती हूँ जितनी तहजीब से मैं तुमसे बात कर रहा हूं गंगा उतनी ही लापरवाई से तुम मुझे जवाब दे रही हो जब तक मेरे हाथ खाली है तब तक तो तुम सच्चाई चुपा सकती हूँ लेकिन जिस वक्त मेरे हाथों में हथ्यार आ जाएंगे उस वक्त? उस वक्त रहष उस महसासुर की तरह होगा देख उधर तुम मुझे मानने सकते था खुर वरना तुम्हारा बेटा कौन सा है ये राज मेरे साथ ही चला जाएगा और मेरे बच्चों को छूने की बात तुम सोच भी ने सकते इसलिए दुबारा बता देती हूँ मेरे बच्चों में से एक बेटा तुम्हारा है थाकुर साब ये मौन्टी के नाम आपके वस्यत नामे के असली दस्तावेज है इसे आप कहा ले जा रहे हैं अब इस वस्यत नामे को बदलने का वक्त आ गया है वकील साहब क्यों क्या बात हो गई मौन्टी से कोई गलती या भूल शुक हो गया अरे नहीं नहीं वकील साहब मौन्टी को मैं तब भी प्यार करता था अब भी प्यार करता हूँ दरसल अपनी जायदाद का असली वारिस मुझे मिल गया है यानि? मेरा अपना बेटा कौशलिया का बेटा मुझे मिल गया है कब? कहा? गंगा के दो बेटे शाम और घंशाम मेंसे एक बेटा मेरा अपना है ये पता चलते ही कि उन दोनों में से कौन सा मेरा अपना है मैं उसे अपनी जायदात का वारिस बना दूँगा बली खुशी हुई ठाकुर साहब, मुबारक हो मुबारक तो तब दीजेगा वकील साहब जब आज मैं अपना खरा सिक्का ले आओंगा और खोटा सिक्का छोड़ाओंगा वकील साहब, ये सब क्या हो गया? भाई आप दोनों को अंदर छुपा कर सच्चा ही मैंने सुनवा दी गंगा, ये हैं दस करोड रुपे नकद ऐसी ही कोई रकम, जिसे बोलते बोलते तुम्हारी जुबान ठक जाए इस चेक बुक में भर लेना और दुनिया के किसी भी शेहर में जाकर एशो आराम के जिंदगी बसर करना इसके ये वजमें मैं अगर ये मेरे उज़रेवे सिंदू के किमत है ठाकूर तो दौलत क्या, तुम खुद को भी बेज़ दो तो सिंदूर क्या, उसकी लाली तक को नहीं पैचान पाओगे तुम अगर तुम इस दौलत से माँ खरिदना चाहते हो तो ले जाओ इसे अपनी माँ के सामने और पूछो क्या उप बेचेगी तुम्हें? जुबान को लगाम दो गंगा तो क्या तुम रुपया लेकर बेटा खरिदने आये हो? हाँ हाँ गंगा मुझे मेरा बेटा चाहिए तुम महस जजबात में डूबी हुई हो हकीकत से नावाकिम हो जिस दिन तुमारे बेटों को पता चल गया कि उनका बाप अर्बोपती है वो उन्हें बंगला, कार, गाड़ी दुनिया की हर एशो आराम की चीज मुहिया कर सकता है उस दिन वो तुमारा आचल जटक कर अपने बाप के सीने से आके लग जाएंगे जिस तिन मा का दूत बाजार में बिकने लगेगा ठाकूर उस तिन हर मा को ये दर होगा कि दौलत के खातिर कहीं उसका बेटा उसका आचल जटक न दे उठाव इन कागस के तुकडों को और कभी इस दहलिस पर कदम ने रखना मा ये किस बेटे की बात कर रहा था कौन सा सौधा करने आया था यहां मा तुम्हें ये खामुशी तोड़नी होगी कि किसका बेटा मांगने आया था अब तुम दोनों ठके ठके से लग रहे हो हाथ मुदो कर आराम करो मा कई दिनों से परेशान रहने के बावजूद तु हमारी बातों को टाल देती है कभी मुस्कुराकर कभी बातों में बहलाकर पर आज तु चाहकर भी हमारी बात को नहीं टाल पाएगी मा हमारे घर में खड़ा आओकर कौन से बेटे की बात करने आया था और तेरे सामने इतनी उची आवाज में बात करने के उसकी हिम्मत किसे हुई मा मा सच्चाई जानने के हमारे पास सिर्फ दो रास्ते हैं या तो तु हमें बता दे या फिर उस हराम खोर के हाथ पैर तोड़कर सच्चाई हम उकलवा लेंगे हर्गिज नहीं मैं बताती हूँ मैंने तुम लोगों से जूट कहा था सच बात तो यह है कि उनकी मौत एक्सिडेंस नहीं हुए थी बड़ी बेरहम से उनके हत्या की गे थी और वो हत्यारा यही थाकुर भीमसिंग है हाकिकत सर्व एक खत्म नहीं हो जाती उसके बात क्या हुआ वो आज मुझसे सुन लो उठीए मत बहन जी आपको दो बार दिल का दोरा पड़ चुका है डॉक्टर साब ने आपको उठने को मना किया है आप लेच चाहिए यह लो बहन अपना बच्चा बहन कुछ सांसे भगवाल से उधार मांकर तुमारे चरणों में आई हूँ मैंने तो आत्मात्या करने की कोशिश की थे पुलिस में भी यही रिपोर्ट लिखाए थी मगर तुमने मेरी जान बचाकर मेरे बेटे को जीवन दान दिया उन्होंने बुच से ज़्यादा अपने बेटे से प्यार किया उनके बापों की सजा यही है कि मेरे बेटे को उनके काले साय से दूर रखना इसी विश्वास से मैं इसे तुम्हारे पास संप रही हूं इसे अपनी मुम्ता के अचल में पालना वादा करो मुझसे वादा करो मुझसे वादा इस तरह भगवान ने मेरी गोद में और एक बेटा डाल दिया मैं शाम और घंशाम की मा बन गए मैं यह राज तुम दोनों को कभी नहीं बतला चाते थी लेकिन आज सच्चाई ने हमें इस वीराने में लाके खड़ा कर दिया है जहां हमें बात दुनिया से नहीं कह सकते घंशाम कि हम दोनों भाई हैं आज दिल में दरार की जगे कटीनी दीवार खड़ी हो गई है हम अपनी पहचान खो चुके हैं एक और उस मा का बेटा खड़ा है जिसने उसकी कोक से जनम लिया है और दूसरी और उस हत्यार भीम सिंग का बेटा जिससे इस दुनिया में ना रहने का हक है ना ही जीने का मुझे तो शुरू से ही खटका था कि बाबुजी की मौत में ऐस एक एकसिलेंट पर नहीं हो सकती अज मा ने सचाई बताकर मेरे विश्वास पर अपने भरोसी की महर लगा दी है मेरे बाबुजी की बेरहमी से हत्या की गई बाबुजी की मौत की बात दोरा कर तू मुझसे यह कहना चाहता है कि इस परिवार पे सिर्फ तेरा अधिकार है मेरा कोई हक नहीं रिष्टों का हक जताने से नहीं होता निभाने से होता है फिर तेरे जैसा खुदगर्द इंसान चोटी चोटी बैमानिया करने की शिक्षा उसे माने नहीं दी उसने विरासत में पाई मा कोई जागीर नहीं है इसके लिए हक यादिकार की बात की जाए तेरे जैसा ओच्छाई यह जुबान बोल सकता है और बेटा हुने की वकालत भी कोई नहीं करता हवामे बादे करने से कोई बेटा नहीं बन जाता शाम इस सछाई को सिर्फ वो उरत बता सकती है जिसंने अपनी कोक्स उसे जनाओ औरशेशी मां सिर्फ एक औरशils है मेरी मा का त्याग सिर्फ एक औरत का त्याग है मेरी देवी जैसी मा को एक आम औरत का दर्जा सिर्फ तेरे जैसा घटिया इंसान ही दे सकता है दुनिया की हर स्त्री देवी या मा का दर्जा पाने से पहले एक औरत ही होती है और फिर वो चाहे किसी की भी मा हो उसे औरत कहना ना तो कोई पाप है और ना ही अधर्म तेरे जैसे अधर्मी के मूँ से धर्म की बाते पाप लगती हैं हत्यारे का बेटा हत्यारे की जुबान ही बोलेगा अधर्मी के बाते हैं क्या एक दुस्य को मा डालने के इरादा है क्या चाते हो क्या चाते हो तुम लोग मा हम सच्चाई सुनना चाते हैं कौन से सच्चाई कि हम मेंसे ठाकुर भीम सिंग का बेटा कौन है के दे मा ये बत्तमीजी ठाकुर भीम सिंग का बेटा है मुझे गाली मत दे वरना मैं तेरी जान ले लूगा एक हत्यारे का बेटा और कर्भी क्या सकता है शाम खंशाम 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 सच्छा ही बताओं, कि मेरा अपना कौन है, और मेरा पराय कौन है देखो बच्चो, तुम लोग ये काम करोगा मेरा सीना जीर दो, मेरे कलेजे के दो टुक्रे कर दो फिर भी मेरे बच्चो, तुम देख लेना एक टुक्रे में से आवाज आएगी शाम, और दूसरे टुक्रे में से आवाज आएगी घर शाम फिर भी तुम लोग सच्चा ही सुनना चाते हो ना सुनाते हो, मगर एक बात दियां से सुन लू सच्चे इस सुनने की बात, क्या तुम अकली जिनदागी गुजर सकोगे, बोलो गुजर सकोगे, जिनदागी कि राह पर, अकली चल सकोगे तुम लोग, क्या चल सकोगे मैं बताती हो सच्चे मैं बताती हो सुनो तुम दुनों में से मेरा बेटा मत बता न मा कभी भी मत बता न मा में माफ कर दो मा हमें माफ कर दो मा हम नहीं बचेगे हम कभी भी नहीं पुचेगे मा हम ऐसी जिएंगे मा हम ऐसी जिएंगे हम नहीं रह सकते माँ, एक उसरे के मिना नहीं रह सकते माँ हम को क्या मालू, क्या सच है क्या जो अपने हाथों से तेरा आँ चलना जाए चूट हूं को क्या मानूं क्या सच है क्या जूद अपने हाथों से तेरा आचल ना जाए छूद तेरे चल्डों में है माता अपने चारोधा क्या हाँ क्या मैं है तेरे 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 चल्डों में राए तेरे चल्डों में है वड़ाँ अम हुआ, नहाउ, हाउ, नहाउ. नहाई, नहाउ, नहाउ, हाउ, हाउ. हाउ, नहाउ, नहाard, हाउ, हाउ. चक्षू durability. यह वही ठाक उर्भीन सिंग जिसकी वजह से हमारी माँ को एक ज्वाला मुखी बरसो अपने अंदर दबा कर रखना पड़ा इस अवेली की दिवारे जो रंगी है ना उसमें हमारे बाबुजी का खून मिला हुआ है इसी ठाक उर्भीम सिंग की वजह से मा ने दुखों के पहाड काट काट कर अपनी सारी जिन्दगी गुजारी है और यह वही भीम सिंग है जिसकी वज़े से पहली बार हम दोने भाईयों के हाथ एक दूसरे पर उठे है आज वो यह नहीं जानता कि उसके घर में अब कभी भी ना थमने वाला तूफान यहां खड़ा इंतजार कर रहा है तुमारी बातों के रुक में जरा नर्मी नज़रा लिये शाम उस ठाकुर ने दौलत के लिए खून बहाया है ना तो सबसे पहले हमें उसकी दौलत को बरबाद करना होगा जिसकी रीड की हड़ी टूट जाए ना वो खुद बखुद तरब तरब कर मर जाता है तो फिर ये नेक काम पहले मैं ही क्यों न शुरू करूँ शाम भाया तू शुरू करे या मैं शुरू करूँ से कोई फर्क नहीं पड़ता जब तक हमारी मंजिल एक है हमारा मकसद एक है हमारी मंजिल है ठाकुर भीम सिंग के दरवाजे तक पहुंचना हमारा मकसद है उसकी बर्बादी का तमाशा उसकी बर्बादी का नजारा और उसकी बर्बादी का तमाशा अरे शंकर नमस्ते सार ये ले अरे ये क्या सन्यासियों के कपड़े बहन कर नाटक करने जा रहे हो हम घर छोड़कर जा रहे हैं सन्यास लेने वाह दोनों एकी सुर्व में बोल रहे हो मॉंटी के दिल को चोट लगी है कहनी चोट है चोट किस बात की चोट बजपन से लेकर जवानी तक मॉंटी ने आपको अपने पिता के समान समझा मगर मगर क्या मगर अब आपको अपना बेटा मिल जाने से आपका प्यार पढ़ते सकता है देखो तुम लोग भी पराय नहीं अगर मेरा बेटा आ गया तो क्या हुआ हरे मॉंटी भी तो मेरा बेटा है मेरी जायदाद पर इसका भी कुछ हक रहेगा नहीं डैड नहीं मैं आपका दिल तोड़कर कहीं नहीं जाओंगा अब मैं आपकी जिन्दगी भर से होगा शावाज बेटे शावाज ये हुई ना बात है देखो पुषपा पिता और पुत्र का क्या मिलन है भगवान करें किसी की नजर में लगे मैं गीता का बाप हूँ बेटा और उसकी शादी की चिन्ता मुझे न रहेगी तो और किसे रहेगी अगर आपको गीता की शादी करवाने की जल्दी है तो आप उसकी शादी कई और भी करवा सकते हैं मुझे कोई अतराज नहीं होगा MGC वो जो तुमने सुना एक पिता का कहना था अब जो तुम सुन रहे हो वो तुम्हारी होने वाली अरधांगेनी कह रहिए अरधांगेनी मीनिंग हर चीज का आधा अधा चाए वो सुख हो चाए दुख समझे और तूमारी धि Alan में misma conj हमें भी 50 50 चाहिए वाह, गीता भावी, वाह, a woman must have equal rights. समझ में नहीं आता, मा को कैसे समझाये जाए? आइडिया, गुपता साफ जिनके या तुम हमेशा टॉय सप्लाई करते हो, जिनका कारोबार दिल्ली बॉम्बी तक है, क्यों न हम उनसे आइडिया ले ले? गुपता जी को पटाने का काम मेरा है, और फिर देखना, हम लोग मा को किसे मनाते हैं? मा, आज तेरी पूजा सफल हुई, गुपता जी हमारे खिलोनों के कारोबार को बढ़ाना चाहते है, मुंबई में इनके खिलोनों का बहुत बढ़ा कारोबार है, कभी घंशाम जाएगा, कभी मैं? मैं दो बार तेरा दुख नहीं देख सकता मा, मा दूर्गा, मेरे बेटों की मनों कमना पूरी करना, अरे छोड़ो ये मेरे डैडी का गर है अरे ये मेरा गर है मेरे डैडी का गर है अरे तनका बढ़ा दूगा एक मिनिट ये मेरे डैडी का गर है डैडी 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 मैं घंशाम मेरे बिटे घंशाम ए छोड़ दो इने और तुम बाहर जाओ जाओ जाओ, मेरे बेटे, तु आ गया, मेरा प्यार, मेरे दिल की तडप, अगर तुझे खीचिलाई मेरे पास, मेरे बेटे एड़ी, मैंने बड़ी मुश्किल से कसम दे के सच्छा यूगलवाई है, कौशलिया मा का बेटा मैं हूँ, मैं ही आपका बेटा हूँ ड़ी मेरे बच्चे, वो आ गया, आ गया हो, जीजी, पर जीजी का लल्ला आ गया, मेरा कनहिया आ गया, भगवान ने मेरे गुदरी में तुझे से लाल को डाल ही दिया, मेरे गोपान, आके मेरे गले लगजा मेरे लाल, ना बाबाना, अगर मैं तुमारे गले लगँगा, तो मुझ इसको इक जीजी पर गया है भाई मज़ा आ गया बस्तों के बाद इस हवेली में ठाके की आवाज गुंजी है बगजा ये तो बताईए आप लोग इतना असकिस बात पे रहे हैं आईये आईये दास जी इनसे मिलिये ये है मेरे अकलोते बेटे कोवर घंशाम भीम सिंग मगर मेरी बेटी तो एक ही है और यहां तो दो दबा नजर आ रहे है आप चिंता मत कीजिए दास जी आपकी बेटी की शादी मेरे बेटे घंशाम के साथ ही होगी ये मेरा पहला और आखरी फैसला है तुम लोग रिष्टे ही बनाते रहोगे के मुझे अपने कौशलया के पूत की छट्टी की रासम भी पूरी करने दोगे इतिफाक देखो जी आज जनम आश्ट मी है आज से अठारा साल पहले भांजे तुने जनम लिया था लेकिन रास लीला आज से चुरू होगी वह भी धूम धान से शरिक हम सब होंगे अंकल पर ये कैसे पता चलेगा कि इसमें मा के गुन ज्यादा है या पिताजी के पॉइंट पॉइंट मेवारी जाओं हाई मर जाओं मेवारी जाओं मेवारी जाओं मर बॉइंट मेवारी जाओं हाई मर जाओं मापे पूत पिताँ पे घोडा मां पे फूत पिता पे घोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा मुझसे भी आगे दिल मेरा दोड़ा रहे मुझे से भी आगे दिल मेरा दोड़ा आ बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा मापी मूती पितापी भूड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा माखन चूरा के भाग गया था माखन चूर पकड़ा थोड़ा माखन चूर पकड़ा थोड़ा हाई लत खट वेइमान निगोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा मापी भूट मिनापी गोड़ा खोट नहीं तो खोड़ा खोड़ा खोट नहीं तो सनीप निजरे गरे जनीप निजरे सांगा गजाननों फूत गणा धिसे वितों कपिंक जुंगों फलजारभ ख्षितों उमा सुदं शोक विनाश करनों नमामी श्रीविक्येश्वरत पादवन प्रजन ठातम ले पत्रम सदक जाए शुरा मयाँ जूला जूले किशर गर्याँ सदक जाए शुरा मयाँ जूला जूले किशर गर्याँ रागा नाचे इस चलिये ने इस में खटने चलिये ने पागल ने है हाई सबको पागल कर छोड़ा हाई जुल्मी ने पागल कर छोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा मा पे पूत पिता पे घोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा मुझे सा उचा लंबा चोड़ा बहुत नहीं तो थोड़ा थोड़ा बहुत नहीं तो हाई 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 बताई ने बताई ने बताई ने आई बदत आया ते लिग्याम कर आया बताई ने बताई ने ने आया जोबा का बोला शाम कर आया बदाईने बदाईने ने आई जग सारा करने सलाम कर आया बदाईने बदाईने ने आई अधिरान हमको जो दिया ना तो समझो आसी पुखार जुखाम कर आया तत आया देलिकाम कर आया जोबा का बोला शाम कर आया यह आली शान हवेली यह लॉन यह बगान सब तुम्हारे हैं बेटा और इधर देखो यह सब गाड़िया भी तुम्हारी है जो गाड़ी पसंद हो ले जाओ और अगर कोई भी पसंद ना हो तो अपनी पसंद बता दो फॉरण इस दर्वाजे पर खड़ी होगी ड्राइविंग तो तुम जानते ही होगे बेटा हाँ डड़ी बच्पन में सीखी थी सोचा था के बड़ा होकर टेक्सी ड्राइवर बनूगा भीम सिंग का बेटा और टेक्सी ड्राइवर हर्गिस नहीं यह सब गाड़िया तुमारी है बेटा और यह सब के सब ड्राइवर तुमारे नौकर है खबरदार जो आएंदा ऐसी बात अपनी जुबान पर लाए तो तमझे जी तुरे बच्चे आज तुम हमारी पसंद की गाड़ी लेकर जाओगे ये गाड़ी आओ बैचो जाओ वह सब लेकर बच्चे वह सब की कर दो कर दो कर दो शार्ट झाल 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 साब घंसाम भाईया का एक्सिडेंट हो गया है क्या गंशाम बेटे यह बेटे यह सब क्या हुआ मौत की मुझसे लोटका रहा हूं डैडी गाड़ी के लेक ब्रेक हैंड ब्रेक सब फेल हो गय थे यह तो आपका आशीरवाथ था जो मैं जिन्दा बचकर आगिया गाड़ीों की मिन्टेनेंस की जिम्दारी तो तुम्हारी है मौन्टी फिर ऐसा कैसे अँपार जो अपनी जिम्मेदारी के लापरवाही की यही सजा है सिर्फ पांच लाख रुपया मांग रहा है ठाकुर भीम सिंग का बेटा तो तुम्हारे बाप का क्या जाता है दे दो मेरा बाप ही नहीं है क्या जाएगा उसका दे दो पसी नपे पस ठीक है भांजे घंचाम यह लो पूरे पांच लाख है इसी गड़ी ऐसी होती है बड़ा मजा हो रहा इसमें तो रैवर को गाड़ी चलाते समय सामने देखना चाहिए इछे ट्रेफिक है मैं अंदर की बात कर रहा हूँ तरी क्या हो रहा है णवरा, यह अंदरanka की बात है जो मैं अच्छीता से जानता हूँ उंकल, अभी तो और शॉपिंग करनी है और शॉपिंग करनी है? क्यो, तुम्हें क्या थकी ठीक हो रही है? मुझे भी बहुत सारी शॉपिंग करनी है अरे तुम्हारे लिए तो जान हादिर है डालिंग कैसा दिलदाद दामाद पाया है बेटी मैंने किसी आंडू-पांडू से शादी होगी होती मेरी फूल जैसी बच्ची का क्या होता आप चिंता मत करो अंकल आपकी फूल जैसी बच्ची को मैं अपने दिल के गुलदर्से में सजा कर रखूँगा मगर जरा संबल के दामाजी फूलों के साथ कुछ कांटे भी चुपखने के कोशिश करते हैं कांटे की भलाई इसी में यह डान की वो चुप-चाप देखता रहे अगर चुपने की कोशिश की तो मैं उसे कुछल के रख दूगे तुम बेफिकरो डार्लिंग तुमारे रास्ते में एक भी काटा नहीं आएगा तुमारे लिए तो जान आजिर है जितनी शॉपिंग करना है तुम करो आफ्टर आल मैं जो हो जलने वाले जला करे यह देखिए जी-जाजी सत्रा लाग साथ सो पचातर रुपे और पचास पैसे तिरुफ चात दिनों में कर्च किया है वाल जेगंशाम ने इस हिसाब से तो कुछी दिनों में पूरा बिखारी बना के छोड़ देगा मेरा दुलारा भांजा इनकी बातों पे कान मत दीजेगा चिजाजी 45 लाग की गारी तूट फूट गई मेकानिक के पास गये तो उसने कहा कि यह लोहा लकर किसी कबारी के यहां बेचाओ पर तालीस रुपर कीलो की हिसाब से गारी बिख गई हमें बुरा लगा क्या नहीं इनके भॉलेपन से हमको क्यों बुरा लगेगा बुरा कहीं जी-जाजी को ना लग जाए हम इनको भड़का रहे हैं क्यों जी सच्चा ही जानने के बाद मैं तुम लोगों पर क्यों भड़कूंगा पुश्पा आखिर मेरा बेटा है और फिर एश और याशी तो हमारे खांदान का चलन है पर जी-जाजी चुप करो जी-जाजी ठीक ही तो कह रहे हैं बड़े आदमियों के साथ रहकर ऐसे छोटी-छो तू ही मेरा खून है अगर किसी इमानदार और घटिया आदमी की ऑलाद होता तो पांच-पांच रुपए जोड़कर बाप की जोली में डालता है गंगा मैंने तुम से कहा था ना कि जिस दिन मेरे बेटे को पता चल जाएगा कि उसका बाप अर्बो पती है उस दिन वो दोड़कर आएगा और मेरे गलेजे लिपड़ जाएगा मा का दूद बाजार में बिकता है गंगा अपनी जीत की खुशियां मैं तुम्हारे इलावा और किस के साथ बाड़ सकता हूँ अपनी जीत कर दोटां अर्बो चरहा है ओ मामे, देखे में आपके लिए क्या लाए हूँ? क्या है इसमे? आपके लिए ये सेक्सी मैक्सी ठट लुच्छा कहीं का मामा जी मामा जी ये आपके लिए असली टॉनिक इसे खाकर आपको मुझे थाबित करना पड़ेगा कि इस उमर में भी आप मुझे एक नन्ना साम प्यारा साम मुमेरा भाई दे सकते हैं अगर ये मिलावती ना हुआ ना तो मैं ये तुम्हारी मुराद जरूर पुरी कर दूँगा की पिर आप मॉंटी भाईया मॉंटी भाईया आपके फॉलादी जिसम को देखके खिलोने तक बनने लग गये ये राउस का नमूना वेरी इंस्पारिश वेल्कम और काका ये आप सब लोगों के लिए खुशे रहो बेटे डैड़ी मैं आपके लिए बदाम पिस्ता और मेवाल आया हूँ ताकि आपकी सहत बनी रहे और आपकी उमर लंबी हो कहां से आ रहे हो तुम डैड़ी आपने कहा था ना रूपा के लिए बीसला की अंगोली नहीं डैड़ी डैड़ी मैं रूपा कहां से आ रहे हो तुम मैं पूछ रहा हूँ कहां से आ रहे हो तुम मैंने कहा ना डैड़ी मैं रूपा के लिए कहां से आ रहे हो तम मैं बताता हूँ ये कहां से आ रहा है बाबुजी और अब तो आप भी जान चुके हैं कि इस बहरूपिय की असलियत क्या है आप इस पर हाथ उठा कर क्यों अपने हाथों को सजा दे रहे हैं पहले तो मुझे इस कमीने से एक एक दिन का हिसाब चुका ना है हिसाब कौन सा हिसाब याद कर वो दिन घंशाम जब तू और तेरे साथी मुझे शिकार खेलने के लिए जंगल में ले गए थे वहां तुम लोगों ने धोके से मुझे पर हमला किया और समझा कि मैं मर चुका हूँ वो तो भला हो उन कभीले वालों का जिन्होंने दस दिन तक मेरी मरंपटी की और मुझे ठीक कर दिया जाको राखे साईयां मार सके ना कोई तो लबा का कर सके चाहे जग सारा बैरी होई जाका बैरी चैन से सोए ताके जीवन को धिककार चैन ना पाए वो जी तेजी जो ना सुन ले उसकी मरंपुकार मैंने तुझे अद्मरा जंगल में छोड़ा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मुझे तो तेरी लास किसी शेर के मान के बार फेक देनी चाहिए थी ताके गीदर नोच नोच के खाते इस खांदान के वारिस को मुझे वारिस नहीं बनना है किसी के खांदान का मैं पर जो यहां बर्बादी अयाशी और खुदगर्जी के लिए हैवान से भी बत्तर बन चुका है दिरे खांदानी दुश्मन की अउलाद मेरा खून खून पर तेरा खून पानी हो चुका है इसलिए तुम्हा फोल खोलने के लिए आया है वरना मैं इस पाप के महल को एक तेरी और एक तेरे बाब की अब ये सारी की सारी गोलिया मैं तेरे सीने में दाग दूँगा नहीं नहीं शाम बेटे नहीं ऐसा नर्थ मत करना तुने पहली बार अपने घड़ में कदम रख है मेरे बच्चे मैं तेरे हाथ खून से रंगे हुए नहीं देख सकता बाब मुझे पाने के लिए आपको सब कुछ खोना पड़ेगा बाबुजी ये हवेली गाड़ियां दौलत ये जाइदाद इन सबसे नफरत है मुझे इसी दौलत की वज़े से मेरी माँ ने अपनी जान दी और यही दौलत एक दिन मॉंटी भहिया और मेरे बीच में एक ऐसी खाई बना देगी जिसे कभी न पाठा जा सकेगा मैं या सिर्फ एक शर्ट पे रहूँगा बाबुजी अगर आप ये सारी जाइदाद की जिम्मेदारियां मॉंटी भहिया को देदें बोला, बोला, मेरी कवशल्या का राम बोला, राम ने तो चौदा वरश के बाद आकर भरत से गद्दी ले ली थी, पर तुमने अठरा साल के बाद आकर पूरा राजपाथी त्याक कर दिया, ठन्य है, लिखतो इस युक का नया रामायन, आज राम से भी पढ़कर एक मर्या पूर्शोतम ने इस घर में कवतार लिया है, बेता, तुम्हारे इस बलीदान को दुनिया में कोई नहीं भूला सकेगा, कोई नहीं भूला सकेगा, मैं तो सिर्फ आपकी सेवा करना चाहूंगा बाबुजी, तुम जैसा चाहोगे, वैसा ही होगा बेटे, आओ शाम बेटे तुम्हें तुम्हारा ओफिस दिखाऊ, आओ, वेल्कम, आओ शाम बेटे, ये हमारा हेड ओफिस है, आज से तुम ही इसके मालिक हो, ये कुरसी तुम्हारा इंतजार कर रही है, इस पर बैठे हुए देखकर तुम्हारी माँ, वशलिया की आत्मा को शांती मिलेगी, मगर मेरी आत्मा को शांती तब मिलेगी बाबुजी, जब आप मेरी दो शर्ते मनजूर करेंगे, शर्ते हैं? अगर आप मेरी शर्ते मानेंगे, तो ही मैं इस कुरसी पर बैठाँगा, क्या है तुम्हारी शर्ते हैं? पहली शर्त ये, कि आप गंगा मा के बारे में कभी सोचेंगे, ठीक है, तुम्हारी ये शर्त मुझे मनजूर है, मेरी दूसरी शर्त ये बाबुजी, कि घंशाम की हरकतों पर आप पड़्दा डाल दीजे, अठारा साल तक मैंने उसे अपना छोटा भाई माना, तुम्हारी ये शर्त भी मुझे मनजूर है, थांकी बाबुजी, बेटा, मैं तुम्हें बताना भूली गया था, कि मैं आज दिल्ली जा रहा हूँ, दो देन के बाद वापिस आऊँगा, मेरी फ्लाइट का टाइम हो गया है, ये अलमारी की चाविया है, अलमारी के अंदर दो करोड रुपए हैं, जरूरत पढ़ने पर इस्तिमाल कर लेना, हां, चलता हूँ, अपना ध्यान रखना, जिवा हुझी हेलो, गंगा, बोलो ठापूर, क्या बात है, वा, मेरी आवाज पहचान गई, तुम्हें तुम्हें मर्च से दम तक नहीं भूल सकती, अगर यही बात है, तो आएंदर मेरे रास्ते में आने की कोशिश मत करना, मैं गंदीज से हमेशा दूर रहना पसंद करती हूँ, गंग मुझे बर्बाद करने का जो तुन्हें चक्रवियू रचा था ना, वो बुरी तरह से तूट गया, वो तो शुक्र मनाओ, के मेरे बेटे शाम ने मुझे वक्त पर लोग दिया, वरना तू और तेरा बेटा घड़ शाम, दोनों सलाखों के पीछे होते। मा, मा, देख शाम भाईया शहर से आगय है, और मा, इस बार भाईया शहर में साथ दिन लागा के आए, और इस बार खेलोरों का बिजनस इतना अच्छा हो के मैं, पहले तरकी करके तू आया था, अब शाम आया है, लेकिन मा तू नहीं जाए, मा, तूने हमको मारा मा, जब ये घर की मरियादा छोड़ देते हैं, तो मा की ममता भी कठोल बन जाती है, लेकिन मा, हमने ऐसा क्या क्या है, पताओ, कौन से काम की प्रोमोशन करके आ रहे हो तुम लोग, मा, वो गुपता जी की खिनों का, जूट मत बोलो मुझ से, मा, मैं पूछती हूँ, क्यू गया थ मा, तुम्हें जिते जी मर जाओंगे, मा, तेरे दो बेटे इतने शक्तिशाली हैं, क्या हमारी और तुम्हारी तरफ कोई आख उठाके भी नहीं देख सकता, मा, उस थाकुर में हमारे बाबुजी के हत्या किये, तेरी सारी खुश्या चीनी हैं उसने, उसी थाकुर की वज मा, सिर्फ जुदाई, हा मा, हम उसको मिटा करेंगे, नहीं, तुम कुछ नहीं करोगे, कुछ नहीं, भूल जाओ उन सब बातों को, ये तू कह रही है मा, तू, जिसने बचपन से हमें गीता का पाट पढ़ाया है, अन्याय करना पाप है मा, लेकिन अन्याय सेहन करना उससे भी बड़ा पाप है, अगवद गीता की यही शिक्षा है न मा, मा, तुम फिकर मत कर, हमें कुछ भी नहीं होगा, तेरा आशिर्वाट जो हमारे साथ है मा, यह सारी जमीन आपकी है, आज की तारीक में सोना है सोना, इसे बड़े ठाकूर ने बरसों पहले करिदा ता, नमस्कार पोटे मालिक, नमस्कार, यह लोग कौन है मैनेजर साब, यह जोपड़ पटी वाले हैं, और पूरी जमीन पर कबजा करना चाहते हैं, नहीं मालिक, उसके लिए एक अर्जी है, तो तुम लोगों को करोडो की जमीन दान कर देंगे, अरे बड़े ठाकूर यहां फाइस्टर होटर बनवाना चाहते हैं, और तुम लोग यहां जोपड़ी जोपड़ी बनवाकर गंधिके फैल आना चाहते हो, नानेजर, आपके कितने बच्चे हैं, चार, वा, एक या दो के जमाने में चार बच्चे, जरूर इंग्लिश स्कूल में पढ़ते होंगे, क्यों ना हम यहां पे एक इंग्लिश स्कूल खोलें, क्योंकि इंग्लिश स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे, बड़े होकर अप आपको काम नहीं हो सकता अरे ये तो अपने बड़े सरकार जैसे ही निकले ना बेटा कारोबार कैसा चल रहा है आपके जाने के बाद मैंने कारोबार ऐसा चलाया बाबुजी जिसे देखकर आपकी तब्यत खुश हो जाएगी चाबाश मुझे तुमसे यही उमीद थी मैं अकेला भला क्या कर सकता था बाबुजी मेरे तन्मन के साथ अगर आपका धन नहीं होता न तो मैं कुछ भी नहीं कर पाता शाम कुछ बेटे ऐसे होते हैं जो लाग का बारा हजार कर देते हैं और कुछ तुमारे जैसे बेटे होते हैं जो अपने बाप की दौलत को सौगुना बढ़ा देते हैं I'm very happy चलो ओफिस की तरफ ले लो ओफिस तो हम जाएंगे ही बाबुजी लेकिन उससे पहले मैं आपको एक ऐसी जगे ले चलता हूँ जहां का माहौल देखकर आप खुशी के मारे उचल पढ़ेंगे तो चलो ये सब क्या है शामीटा गरीबों के दिलों में आपके प्रतीश रद्धा है बाबुजी आईए इन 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 आपको के बारे में आजकल कौंग सोचता है हम आपका ये उक्तार जीवन मर नहीं भूलेंगे जिनका हमें इंतिजार था वो हमारे दीज पधार चुके हैं तालिया भाईयों और बहनों जैसा कि आप सब जानते हैं इतनी महंगी जमीन जिस पर फाइस्टा होटेल बनाने का प्लान था आपके दयालू हृदेश श्री ठाकुर भीम सिंग ने आप लोगों के बच्चों के लिए स्कूल अस्पताल और मकान बनाने के लिए दे दिये हैं तालिया सत्रा करोड की जमीन को सिर्फ सत्रा लाक में दे देना सिर्फ ठाकुर भीम सिंग जैसी विशाल हसती ही कर सकती है हम जवडबटी वाले ठाकुर साब की जुबान से दो लब सुनना चाहते हैं ठाकुर भीम सिंग सिर्फ बोलते नहीं करके दिखाते हैं तादिया सत्रा करोड की जमीन सत्रा लाक में ठाकुर साब ने अपनी प्रशंसा सुनने के लिए नहीं दी ताकुर भीम सेंग बरसने वाले बातल हैं बरसने वाले थाकुर भीम सेंग बाबोजी बाबूजी, मेरी बाता सुने बाबूजी बाबू जी बपड़ जाओ बाबू जी छोड़ तो मुझे आपका कोटी look अरे कोट तो क्या तुने तो भरे बजार में मेरे सारे कपड़े उतार दिये सत्रा लाइक नीचोड़ा बाबू जी अगर उस जमीन पे घरीबों के घर बनेंगे तो उनकी दुआउं से आपके 17 जरन के पाब धुल जाएंगे बाबुजी अरे तु मेरी बरबादी चाहता है ये मेरी आबादी आपकी आबादी बाबुजी मेरी आबादी उस गंगा के पास से जो भी पट्टी पढ़के आता है न वो मुझे आबाद करने के बजाए चूनना लगा के चला जाता है नहीं बाबुजी, यह आपका वहम है पुराने जमाने में अपने पुर्खों के पाप धोने के लिए भागीरत स्वर्ख से पृत्वी पर गंगा को लाया था मैं अपने बाब के पाप धोने के लिए गंगा के घर से आए तु मेरा खून है या उस गंगा के आदर्शों का सड़ा हुआ पानी है गंगा का पानी पवित्र होता है बाबुजी हो सकता है कि मेरी रगो में आपका खून बहरा है लेकिन उसी गंगा के आदर्श मेरी आत्मा में है, चरीर मर जाता है बाबुजी, मगर आत्मा नहीं मरती, आज फैसला होके ही रहेगा कैसा फैसला? कि आप बेटा चाहते हैं या दौलत, अगर दौलत चाहते हैं तो बेटे को भूल जाएए यह तुम क्या कह रहे हो शाम? जो आप सुन रहे हैं, मैं जा रहा हूँ नहीं शाम, बेटा ऐसा मत करना, मुझे छोड़कर मत जाना, मुझे छोड़कर तुम नहीं जाओगे हाँ मेरे पती एंकाउंटर में नहीं मारे गया थे, बलकि उनका खोन ठाकुर भीम सिंग ने किया था और यह सब कुछ मेरी आँखों के सामने हुआ था आपकी बातों से साफ जाहिर है कि आपके पती ठाकुर रंगा और सुक्खा के एंकाउंटर में नहीं मारे गया थे बलकि कलेक्टर भीम सिंग नहीं आपके पती का खून किया लेकर उस वक्त आपने कानून की मदद क्यों नहीं ली क्योंकि उस वक्त कानून के रक्षक कानून के भक्षक बने वे थे और मैं अकीली थी आज मेरे दो बेटे हैं आपके बेटे गंशाम ने 20 साल पुराने फाइल खुलवा दी है, जिसकी मैं तारीफ करता हूँ. आप तो इस केस की चश्मदीद गवा हैं ही. CBI officer, शर्मा सहाब भी अदालत में गवाही देने को तयार हैं. अब कलेक्टर भीम सिंग को फासी के फंदे से कोई बचा नहीं सकता. जीजा जी, ये रही एक्सपोर्ट की. सहाब. क्या है? पुरिस आई है. सर, ये रहा आपका आरिस्ट वारंट. वारंट? कैसा वारंट? अठारा साल पहले सी बिया ये ओफिसर सत्य देव सिंग के खतल का इल्जाम आप पर है. ये इल्जाम मुझ पर किसने लगाया है? उनकी पतनी गंगा और उनके बेटे घंशाम ने. शाम बेटे, सिर्फ तुम्हारे प्यार की वज़ा से आज ये मन्हूस दिन मेरी जिन्दगी में आया है. मैं तो उन्हें उसी वक्त खत्म करने वाला था, लेकिन अब भी मैं उन्हें छोड़ूँगा नहीं. चलिए कलेक्टर साब. चंदा मने. जी. मेरे बेटे शाम को फॉरण खबर कर देना. जी. देखो. चलो. जैरी, अब तो बादी शाम के हाथ में जाएगी. अरे, वो भी हाथ मलता रह जाएगा. आखरी बाजी तो तेरी बाप चिंता मण के हाथ में आएगी. गंगामा, ये रही आखरी गड़ी. आधी दुकान तो दिखा चुका हूँ. अगर आपको इस में से भी पसंद नहीं आई, तो फिर मैं गाउँ चला. ठेहरो तो, ये दुखो. नहीं. नहीं? ये वाली? नहीं. अरे मा, मुझे ये वाली सारी पसंद है. हाँ, मुझे भी इसका रहा अच्छा लगा. मा, अच्छा लग रहा इसका रहा. अच्छा ठीक है. कायदे से तो बड़ी बहु का हाग पहले होता है, न? तो फिर मा, मेरी पसंद और मेरी सारी रूपा को देदो. ओ, तैंक यू. मा, जिस राक्षर को तुम फासी के फंदे पर लटकते वए देखना चाहती थी, वो कानून की गृफ्ट में आ चुका है. ये देख उसकी दस्वीर. भगवान के घर में देर है, अंधिर नहीं. मुझे बर्बाद तो तुमने किया बेटा, लेकिन फिर भी तुम यहां मुझे मिलने के लिए चले आए. खून का रिष्टा आखर खेंच कर ले ही आता है. नहीं ठाकुर साब, मैं यहां आया जरूर हूँ, लेकिन आपसे मिलने नहीं. आपको सिर्फ इतना एहसास दिलाने के इनसान को उसकी करनी का फल यहीं भुकतना पड़ता है. शाम, तु मेरा बेटा होकर. मत कहिए मुझे अपना बेटा. हमने सुनाए कि हम दोनों में से कोई एक बदनसीबी से आपका बेटा है. और हम यह जानना भी नहीं चाहते कि वो कौन है. तो मुझे यह बताने के लिए तुम यहां आये हो. तुम नहीं जानते बेटा. जब तुम कोशल्या के पेट में थे, तो मैंने मारे खुशी के सारी हवेली को जगमगाया था. उन दिनों कोई भी देन ऐसा ना गिया होगा, जब हवेली में जशन मनाए गए हो. वो जशन आपने दूसरों के घरों में मातम करके मनाए थे. लिकार है हमारा अबाद होना जो किसी को बर्बाद करके हासल हो. यह क्यों भूलते हो ठाकुर साब, कि हवेली में पैदा होने वाला बच्चा अगर नौ महीने का वक्त लेता है, तो किसी घरीब की जोपड़ी में पैदा होने वाला बच्चा भी उतना ही वक्त लेता है. शाम! तुम्हारी जिन्दगी की शाम नजदीक आ चुकी है ठाकुर. याद करो वो देंठाकुर साब, जब एक कलेक्टर के हैसियत से तुमने कितने लोगों के साहरे चीने थे. आज उनी की बद्दुआउं की वज़े से तुम अपनों के सामने होकर भी एक बेसारा होकर खड़े. किसी के हसते खेलते परिवार को बर्बाद करने वाला, कभी खुद के परिवार का सुक नहीं भुग सकता. एक बात और, यह जानते होए भी कि हम दोनों में से एक तुमारा बेटा है, हम तुमसे कोई रिष्टा नहीं रखना चाते हैं. हम दोनों अपनी मा के बेटे हैं, सिर्फ अपनी मा के. आंदी ए, जानदी ए, आंदी ए, जानदी ए. आंदी ये, जांदी ये, आंदी जांदी ये अखिया मत खांदी ये, कोठे थे भुलांदी ये सोए ना सोने थे, सारी राती जखांदी ये आंदी जांदी मुझे सतांदी मुझे बटांदी ये आंदी ये, जांदी ये आंदी एंदी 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 जान्दी एंदी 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 एंद कोटे पे बुनांदा आए, सोने ना सोने दे, सारी रात जंग आंदा आए, आंदा जानता, मुझे सताता, मुझे बता आंदा आए, आंदा आए, जान्दा आए, आंदा आए, जान्दा आए, आंदा आए, जान्दा आए, आंदा आए, आंदा आए, जान्दा आए, आंदा आ आन्दी ये, जान्दी ये, आन्दी ये, जान्दी ये, आन्दी जान्दी ये हाई मुझको प्यार भरी तिथियां लिखता है एक दिल बुर्णे मैं ना कर दो ओ बट्टे दी हम मा तेरा मुटा सथान दाए है आन्दी ये जान्दी ये आन्दी ये जान्दी ये आन्दी जान्दी ये आधा कुंगट खोल के वो दिल तरसाती है ना जुपती है ना खुल कर वो सामने आती है कभी लटका दे कभी जटका दे कभी लटका दे कभी जटका दे मुझे रस्ते ते ना भटका दे ओ लटकी के बाबु तेनी खुडी सता दिये आंदा आए, जांदा आए, जांदा आए, जांदा आए, आंदा जांदा आए अखिया मत कांदा आए, सोटे पे बलांदा आए सोई ना सोने दे, सोई रात जखांदा आए आंदा जांदा मुझे सता आदा, मुझे पता आए आखियााम ठत्रिये, कोठे दे बुलांदिये, सोए ना सोने दे, सारी राती चकांदिये, आणदी, जा ढजी, मुझे सातांदी, मुझे बठांदी, है आंदाए, जांदाए, आंदाए, जांदाए, आंदाए, जांदाए पकुडिये, हाँ पतिया, चले चलिये हाथ पतिया, और सोडिये, और साया चादे सापनू, चले चलिये, किते चलिये, किते चलिये एपे चलिये, अपे चलिये चलिये, चलिये कर दो कर दो कर दो कर दो आपको कमिशनर साथ के यहाँ चलना होगा चलो यह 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 आप लोग कहां लेकर आये हैं मुझे? कानुनन हादसा चहां होता है मेडम आजकल केस भी वहीं लगा जाता है भीम सिंग साथ चौंगे मुझे देखकर तुने और तेरे बेटोंने तो सोचा होगा के मैं हावालात में हूँ और बहुत जल्द फांसी पे चड़ा दिया जाओंगा भीम सिंग? तेरे एक सो अपरात पूरे हो चुके हैं अब तेरा अंतिम समय आ गया है अंतिम समय किसका नजदीक आया है इसका पता तो आप चलेगा गंगा बांदो इस औरत को खबरदार जो किसी ने हमारी मा की तरफ आख उठाकर भी देखा तो अच्छा हुआ तुम दोनों भी यहां आ गये हम अपनी मा को बचाने आये है नहीं तुम्हारी मौत तुम्हें यहां कीच लाई है जरा अपने इर्दगरी देखो थाकूर सौ कुत्ते पारले से कोई शेर नहीं बन जाता हम तुम्हारा घमन मिटाने आये थाकूर गंगा इन्हें समझा दे हाँ थाकूर यह तो तुम्हें समझाने आये है देख गंगा मेरा यह किशारा काफी है गोलियों की बोचार हो जाएगी सुन थाकूर आज तेरी गोलियों का जवाब देने के लिए मेरे पास दो बारुत के धेर है शाम और घंशाम गंगा हमारी मा कना मिजजट से लेठाकूर वालों उसे चांड से माट डालेगे प्रत प्रत झालों जटतsz प्रत तेर्ष अस्तर तेर्ष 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 ढ़एड़ प्रत प्रत तो चो व्रत गोली नहीं चलेगी तेरे बारूत ठंडे हो गए गंगा अब देखना मैं इन दोनों का क्या हैचर करता हूँ मैंने कहा था जिस वक्त ये हत्यार मेरे हाथ में आ जाएंगे उस वक्त तुझे सच्चाई उगलनी पड़ेगी गंगा तुने ठीक कहा था मुझे इन दोनों को अपने ही हाथों से मार देना चाहिए एक बाप के सामने बेटा होने कर ना ठक करके उसकी भावनाओं के साथ खिलवार किया तुमने नहीं चाहिए मुझे ऐसी आउलाद जिसने अपने बाप को जेल की सलाखों के पीछे डाल दिया चलाओ चलाओ गोली गोली चलाओ चलाते क्यों नहीं हाँ हाँ मैं नहीं चला सकता नहीं मार सकता और यह तुम अच्छी तरह से जानती हो मुझे तुझ पर तरस आता है भिम सिंग क्योंकि तेरे पास और दूसरा कोई रास्ता नहीं रास्ता है गंगा दूसरा रास्ता मैं तेरी जान तो ले सकता हूँ तुने अपने दूद में जहर मिलाकर मेरे बेटे को मेरे खिलाब पड़काया तुझे कबूल करना पड़ेगा कि अपने पते की मौत का बद्वाय लेने के लिए तेरी ये साजिश थी ममता की आर में तुने बेटे को बाप का दुश्मन बना दिया मा कभी अपने बेटे के खोन में जहर ने मिलाती मा को तुने समझा है कब है मा इस एक शब्द में दुनिया की शान है मा के दुद में अम्रित होता है सर्प अम्रित तुन्गाओ मा ठाकपूर अरे अरे देको मॉंटी पिचारे जीजाजी, अरे क्या हालत बना दीये आपकी और प्र जीजाजी, आपकी जयदाद को समालने के लिए हम जो बैठे हैं अपना बोज तो उठानी सकता तो, मेरी जयदाद का बोज़ क्या उठाएगा बोज उठाने के लिए तो मेरा बेटा मोंटी जो है जीजा जी और फिर वसीयत नामा तो आपने पहले ही उसके लाम कर दिया था वो वसीयत नामा तो मैंने फार दिया था जो आपने फार दिया था वो नकली था और असली वसीयत नामा हमारे पास है मैं जुझे गोली मार जूँगा अरे आप मुझे क्या मारेंगे थाकूर साहब यह जो जितने लोग हैं जो कभी आपके थे आज उनके एक-एक के दिल पर चिंता मुणी की हुकुमत है देखते क्या हो फूल डाले इंशपो थाकूर साहब कल तक मैं आपका बेटा था और ये सारे आदमी ये आपके सारे आदमी अब मेरा साथ देंगे मेरा हाँ थाकूर साहब अब तो मैं मॉंटी का हग उसे दिलाकर ही रहूँगा जंता मनी तेरी ये मजा अब बता गंगा इनमें से तेरा बेटा कौन सा है और थाकूर का बेटा कौन सा देख गंगा हमारी दुश्मनी तेरे साथ नहीं है हमारी दुश्मनी तो इस थाकूर और इसकी उस उलाद से है जिसकी रगों में इसका खून बह रहा है और जो इसकी जाइदाद का वारिस बनने वाला है मुझे सिर्फ थाकूर का बेटा चाहिए सिर्फ थाकूर का बेटा यही गोली गंगा तेरे बेटों के सीने में भी गुजर सकती थी गंगा बता बता इन दोलों में से कौन सा तेरा बेटा है वरना में इन दोलों को ही गोली मार देता हूं मां, तू कहज़े कि में थाकर का झा शी बेटा नहीं हूँ मां कित रहा हूँ, है तू इसकी बात नहीं सुन. मां मैं तु इसा कि रहा है इसलिए का रहा है कहा नहीं मा तु कहते कि मैं ही बेटाउ ठाकॉर का मा तुझे मेरी कसम है शाम की जान बचाले मा दे लुट भाज़ा ले मा देमा मुझह वर्जाने मा सच बोलू म्याजू दिल पे चले खटाव बट जाएगा मेरा करेगा बट जाएगा प्या सच बोलू म्याजू दिल पे चले खटाव बट जाएगा मेरा करेगा बट जाएगा क्या मेरी हाला से मपता हो जाएगी पजिना शाम धन शाम मेरी शाम धन शाम प्याजूं ये लोग अब तक जिंदा है उश्पा बाँडी बेटे तुम्ने इंका मारा त्यों नहीं माह बसी अब कुशीपल के महमान है बोल गंगा, मैं भीम सिख्ये बेटे का मारना चाहता हूँ हराम जादे जन्ता मने, जन्दगी पर मेरे साथ धोगा करता रहा तू हद्दार हाई! झाल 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 जाल झाल जाल झाल जाल झाल झाल चलो उट साले उट इंस्पेक्टर साहब यही है असली मुझ्रीम फकट लीजिए कुछ नहीं जानती मैं तो सीदी साधी पूझाबाट करने वाली आउरत हूँ माँ तू ठीक है न माँ माँ तुझे गंगा, शाम, इन्हें जल्दी हस्पितार ले चलुछ। नहीं, नहीं, गंगा, ये तो सजा है मेरे जुर्मों की, जिसका मैं हगदार हूँ अपना बेटा पास होकर भी, मैं जन्दगी भर फुत्र फ्रेम का प्यासा रहाँ गंगा, ये मेरा अंत्म समय है अब तो मेरे बेटे के हाथो, गंगा जल पिलाकर, मेरी प्यास पुझा दू गंशम, जाओ, मंदिर से गंगा जल लियाओ माँ गंशम, जाओ, मैं कहती हूँ साम आ माँ कोशलिया को जी वचन मैंने दिया था वो मैंने पुरा किया आज मैं अपना फर्ज अदा कर रही हूँ शाम तुम ही इनकी बिटे हो, शाम इनकी हर चीज के वारे से ए गंगा जल लो और अपने पिता को बिला यही तुमारा पुत्रदा माशाम हाशाम करिस भूँ करें ऐका कर वयू करते आयुआ विल्प leaning बिल Wow कर अपने शानव रचॉप हॉक हे ब तुमारा कर राहू यहे शाम वाल एक बेटे के लिए तरस्ता नहाँ एक हिनाज मुझे दो बेटे बिल गए शाम कंशाम गंगा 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 शामबाबु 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 छोटे मालिक जिस तरह हमने बड़े मालिक थाकुर साब कि सेवा की थी अब आप ही हमारे नए मालिक हैं हम सब आपके साथ कंधे से कंधा मिला कर चलेंगे रिर्याबुटे रिर्याबु! रि solके वोग्याइ! रिर्याबenne the錢 wives शाम, भाया शाम, तू तेरी आंसु पोचने आये हूं मा यह क्या तेरी आंसु पोचने गा, यह तो खुद रो रहा है मा मैंने तेरी आग्या का पालन किया सारी जमेदार्या निभाई है मैंने कौशलय मा के नाम पे, मैंने सारी जयदात का ट्रस्ट कर दिया है मा मगर मा, तुम तोनों के बगएर, मैं यह जिन्रगी का सफर नहीं कुजार पाऊंगा मा नहीं कुजार पाऊंगा मेरा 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 मच्चा हम दोनों है एक इसे अलग हो कैसे ना हम दोनों है एक से अलग हो कैसे ना इसी लिए सब तहते हैं हमेशा हम घनशा हो शाँ, घनशा हो शाँ, घनशा हम दोनों है एक इसे किरिए